तो आपको इस वीडियो में हम 6 से 10 मार्च के बीच का बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स करवा दे रहे हैं। अभी मार्च को एक बार समाप्त करते हैं, फिर जैन और फैब को उठाएंगे। आ, इसमें सबसे पहले एग्रो और वर्ल्ड जैविक एक्सपो लगा था, उसमें बिहार के जैविक उत्पादों को सर्वश्रेष्ठ विशिष्ट पुरस्कार मिला है। और ये एक्सपो लगा था कहाँ? मुंबई में। एक्सपो लगा था मुंबई में। वहाँ पर आ, वहाँ पे सात देश आए थे, भारत के तेरह राज्य थे और जैविक एग्रीकल्चर से जुड़े हुए सैकड़ों संस्थान थे। उसमें बिहार के तरफ से भी जो बिहार का जो जैविक कॉरिडोर परियोजना है ना, उसके अंतर्गत प्रमाणीकृत पंद्रह किसान वहाँ पे गए थे और बहुत सारे ऑफिसर्स भी गए थे। तो उसमें भारत के कई जैविक उत्पाद को सम, को मतलब सराहा गया और ब्रोकली, कद्दू, टमाटर, ओल, इन सब के लिए बिहार को विशिष्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है। इसके बाद नेत्रहीन जो भी ब्लाइंड स्टूडेंट हैं उनको अब फ्री में किताबें मिलेंगी। तो बिहार में लगभग दो लाख के आसपास इस तरह के ब्लाइंड स्टूडेंट हैं, उनको राज्य सरकार के तरफ से ब्रेल लिपि की किताब मुफ्त मिलेगी। अब इस किताब की छपाई कहाँ होगी वो जानो। किताब की छपाई पटना में बिहार शिक्षा परियोजना समिति है वहाँ, और मुजफ्फरपुर में ब्रेल लिपि के प्रेस में इसको छापा जाएगा। और दोनों ही जगह ब्रेल लिपि की प्रेस स्थापित की जा चुकी है। ब्रेल लिपि की जो छपाई होती है ना, तो वो जो होती है उसके लिए सबसे पहले ये ई पब फॉर्मेट कहा जाता है। सबसे पहले उसको कंप्यूटर पे टाइप कर लिया गया, फिर सॉफ्ट कॉपी में तैयार करके ब्रेल सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट किया जाता है। डक्स बड़ी ब्रेल सॉफ्टवेयर में उसको कन्वर्ट किया जाता है, उसके बाद उसको ई पफ फॉर्मेट में फिर उसको प्रिंट किया जाता है। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यानी सारी किताब मिलेंगी। पटना के सभी जिलों को, सभी जिले के, पटना के जितने भी जिले हैं, इसके स्कूल हैं, उन सब में खेल सामग्री दिया जाएगा। और उसके लिए प्राइमरी स्कूल के लिए पाँच हज़ार, मध्य विद्यालय के लिए दस हज़ार और उच्च विद्यालय के लिए पच्चीस हज़ार रुपये पर स्कूल जो है उसके, उसके अंदर खेल सामग्री को खरीदा जाएगा। इसके अलावा प्रत्येक पटना के विद्यालय में फर्स्ट एड बॉक्स भी होगा जो पंद्रह सौ रुपये का होगा, उसके अंदर उतने का सामान रखा जाएगा। बिहार के पैक्स, बिहार में जो पैक्स है उसके अंदर अनाज के भंडारण क्षमता को बढ़ाया गया है। पंद्रह टन, हम्म, अनाज की क्षमता को पंद्रह लाख टन भंडारण क्षमता होगी, ठीक है, पंद्रह लाख टन भंडारण क्षमता होगी। तो भंडारण क्षमता पंद्रह लाख टन होगी और इसके कारण निजी जो गोदाम है उस पर निर्भरता लगातार कम हो रही है। सरकार का टारगेट है, सरकार का टारगेट है चौरासी सौ तिरसठ पैक्स गोदाम बनाना। इनमें से सिक्स सिक्स थ्री नाइन ऑलरेडी बन चुके हैं, फोर सिक्स टू लगभग बनने वाले हैं और टारगेट है पंद्रह लाख टन की जो भंडारण क्षमता है वो उसको प्राप्त कर लेना। तो ये एक फैक्ट है। गया में एक बुद्धकालीन मूर्ति मिली है, अभी तक कंफर्म नहीं हुआ किस चीज़ की है। वैसे गया के वजीरगंज के हंसरा में रविवार को खुदाई के दौरान पाँच फीट की मूर्ति मिली है। इस मूर्ति में भगवान विष्णु और राम की मूर्ति होने का अनुमान लगाया जा रहा है। इसके ऊपरी हिस्से में बौद्धकालीन लिपि का स्क्रिप्ट का यूज़ किया गया है। पत्थर की, काले पत्थर की मूर्ति है, बट ये अभी पूजा शुरू हो गया है मूर्ति का, लेकिन क्या है ये नहीं पता चला। इसके अलावा अभी सरकार ने डिसीजन लिया है कि पंचायत में मछली बाजार बनेगा।
पशु और मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी ने कहा है कि हर प्रखंड के कुछ पंचायतों को मिला, कुछ पंचायतों में मछली बाजार मिलाया जाएगा। अभी इक्यावन प्रखंड के 170 पंचायतों का चयन किया गया है और ये जो मछली बाजार होगा इसमें दो कमरे का का भी, दो कमरे का जो मकान है वो भी बनाया जाएगा ताकि जो लोग रहने वाले हैं वहाँ के साफ सफाई रख रखाव सुरक्षा के लिए वो वहाँ रह सकें। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, पटना एयरपोर्ट की कमान जो है वो महिलाओं को दी गई अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में। वहाँ पे जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल था वहाँ से लेके कम्युनिकेशन नेविगेशन सर्विलांस तक, यानी हवा प्लेन के टेक ऑफ करने से लेके लैंडिंग तक की जिम्मेवारी दी गई थी, जी दी गई थी। सहायक प्रबंधक चंचला कुमारी ने अप्रोच एंगल अप्रोच कंट्रोल को जिम, की जिम्मेवारी संभाली और एटीसी टावर की जो जिम्मेवारी थी वो खुशबू, कनिष्ठ कार्यपालक श्रुति श्रेष्ठ और आशा यादव ने उसको संभाला। इसके अलावा बिहार के राजीव को, बिहार के जो राजीव हैं उनको राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है। पटना सिटी के नौजर घाट दीवान मोहल्ला के निवासी हैं राजीव रंजन कुमार, इनको राष्ट्रपति पुरस्कार से उनके सेवा में विशिष्ट रिकॉर्ड के लिए दिया गया है। अभी वो डीजी अभी वो डीजीजीआई मुख्यालय नई दिल्ली में वरिष्ठ खुफिया अधिकारी के रूप में पोस्टेड हैं। कौन है? तो राजीव रंजन, याद रखिएगा इसको। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर एक और काम हुआ है। पटना सासाराम जो पैसेंजर है, स्पेशल पैसेंजर चलाई गई, पूरी तरह से महिलाओं के द्वारा चलाई गई, महिला क्रू उसके अंदर थी। उसमें गुड्डी कुमारी लोको पायलट, ऋचा कुमारी सहायक लोको पायलट और निवेदिता जो थी पुष्कर, वो गार्ड की भूमिका में थी। अरुण कुमार सिन्हा का डेथ हो गया। अखिल भारतीय कायस्थ महापंचायत के अध्यक्ष अरुण कुमार के महा के एक मिनट, अखिल भारतीय कायस्थ महापंचायत के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष प्रशांत राज के पिता और सेवानिवृत्त वाणिज्य कर ओएस अरुण कुमार सिन्हा का गर्दनी बाग में डेथ हो गया। एकदम ही याद नहीं करना है। बिहार का पहला एक्सप्रेस एक्सप्रेसवे, ये याद कर लीजिएगा। बिहार के पहले एक्सप्रेसवे जो अमा जो आमद से दरभंगा की तरफ जाएगा उसके निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। भारतमाला परियोजना के तहत बनाया जा रहा है। इसके अंदर ये बिहार के औरंगाबाद से जयनगर तक टोटल 271 किलोमीटर की चार लेन की ये सड़क होगी। ये औरंगाबाद के मदनपुर से स्टार्ट होगी और जीटी रोड के साथ साथ जीटी रोड के साथ साथ गया, जहानाबाद, नालंदा के बॉर्डर से गुजरते हुए पटना के कच्ची दरगाह में मिलेगी। वहां से बिदुपुर के लिए बन रही पुल से ताजपुर होते हुए दरभंगा एयरपोर्ट के पास जयनगर पे जाके ये समाप्त हो जाएगी और इसका जो निर्माण का लक्ष्य है वो 2024 तक का रखा गया है। तो बिहार का जो एक्सप्रेसवे मिलेगा तो इससे ये जितने भी रूट कवर कर रही है वहाँ जाना आसान हो जाएगा। पॉलिटेक्निक कॉलेज, बिहार के जितने भी पॉलिटेक्निक कॉलेज है वो प्राइवेट हो कि सरकारी हो, दोनों ही, उसमें अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी में भी पढ़ाई की जाएगी। इतना ही नहीं, हिंदी में पॉलिटेक्निक संस्थान के लिए मौलिक किताब लिखने वालों को ट्रांसलेट नहीं, मौलिक किताब लिखने वाले को एक लाख रुपए उनको दिया भी जाएगा।
उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि बिहार की पहली नदी जोड़ो परियोजना इस साल तक तैयार हो जाएगी। इस साल बूढ़ी गंडक से बागमती नदी को जोड़ दिया जाएगा, ठीक है, जोड़ दिया जाएगा। पहली बिहार की नदी जोड़ो परियोजना है। शिवहर जिले स्थित बेलवा घाट योजना पे इसके लिए काम चल रहा है। इस साल के अंत तक पूरे होने की उम्मीद है। इससे चार जिले जो बाढ़ से सीधा, चार जिले को बाढ़ से सीधा सीधा लाभ होगा, जिसमें शिवहर, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर शामिल है। हो गया। इस योजना के अंतर्गत बागमती नदी के पानी को बूढ़ी गंडक में पहुंचाया जाएगा और इसके लिए बागमती की जो धार है बेलवा मीनापुर लिंक चैनल, उसको पुनर्जीवित यानी उसको फिर से ठीक करके दोनों तरफ तटबंध बनाकर बेलवा स्थित हेड रेगुलेटर से पानी को बागमती में छोड़ा जाएगा। यानी जो बूढ़ी बागमती में बागमती में छोड़ा जाएगा ना, एक मिनट ठीक है। इसके अलावा कुछ और नदियों के जोड़ने जाने की जो चल रही है चीज़, जैसे कोची मेची, कोसी मेची लिंक, सुपौल, सहरसा, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, इनको फायदा हो जाएगा। और ये जैसे ही जैसे ही ये तैयार हो जाएगा ना, शिवहर, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, इनको बाढ़ से राहत मिलेगी, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद Mithapur Mahuli four lane elevated road जो है उसको बढ़ाने की बात की गई है। अब उसको बढ़ाकर पुनपुन तक लेके जाया जाएगा। इसके साथ ही दानापुर बिहटा का जो एलिवेटेड रोड है उसका काम भी जल्दी शुरू होगा। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसके कारण बिहार कुछ ही समय में बहुत बदल जाएगा।